हेलो बच्चों, क्या class 9th and 11th के जो एग्जाम्स होने हैं वो पूरी तरीके से ऑनलाइन होंगे या फिर बाकी ही ऑनलाइन होने के बजाय ऑफलाइन भी हो सकते हैं? कौन तय करता है कि परीक्षाओं को नाइन्थ और 11th की परीक्षाओं को ऑनलाइन लिया जाए या ऑफलाइन लिया जाए? किसके हाथों में पूरी नियंत्रण होती है? सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में। आपकी परीक्षाएं ऑनलाइन मीडियम में होने के चांसेस हैं या ऑफलाइन मीडियम में होंगे, कहाँ पर कैसे होगा, कौन से बोर्ड स्टूडेंट्स के लिए ऑनलाइन होंगे, किन स्टूडेंट्स के लिए ऑफलाइन होंगे, सीबीएसई बोर्ड के छात्रों के लिए क्या होगा, MP बोर्ड के छात्रों के लिए क्या होगा, बिहार यूपी बोर्ड के छात्रों के लिए क्या होगा, पूरी कंप्लीट हम इस वीडियो में बात करेंगे। शुरुआत करते हैं हम इस वीडियो के आपके कमेंट से। कल मैंने एक सवाल पूछा था कि आप लोग बताइए कि क्लास 9th और 11th के जो छात्र पढ़ रहे हैं, आप लोग का स्कूल कौन सा है, प्राइवेट स्कूल है या आपका गवर्नमेंट स्कूल है। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स के जो है मैक्सिमम कमेंट्स हमारे पास आए हैं। हम हर एक कमेंट्स को इस वीडियो में शामिल करना चाहते हैं। ये जो कमेंट्स हैं आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स का साफ साफ कहना है कि वो प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं, यानी कि ये तो क्लियर हो चुका है स्टूडेंट जो है प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं और साथ ही साथ गवर्नमेंट, यानी दोनों ही स्कूल्स में एग्जाम पढ़ते हैं। और साथ ही साथ सभी का जो एक ही सवाल है, कोई एग्जाम्स को लेकर क्लास 9th के छात्र जो है 9th को लेकर जानना चाहते हैं, 11th के छात्र जो है 11th को लेकर जानना चाहते हैं। बस वो जानना चाहते हैं कि एग्जाम्स वाकई हमारा कैसे होगा, किस मीडियम में होगा और एग्जाम्स कब होगा, क्योंकि छात्र जो है एग्जाम्स को लेकर परेशान है। ऑनलाइन ऑफलाइन को लेकर कई सारे कमेंट करेंगे और साथ ही साथ स्टूडेंट्स के सजेशन भी है यहाँ पे, यानी कि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो है चाहते हैं कि एग्जाम्स ऑनलाइन ही लिया जाना चाहिए। आप लोग की भी एग्जाम्स को लेकर राय होगी, ऑनलाइन ऑफलाइन एक राय आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में देंगे तो मैं उसको इस तरीके से एक वोटिंग भी हो जाएगी क्लास और 9th 11th के छात्रों के लिए कि ऑनलाइन या ऑफलाइन। तो इस तरीके से आप लोग नीचे कमेंट करिएगा। देखिए यहाँ बात कर रहे थे, ये जो ओवरऑल जो सभी स्टूडेंट्स हैं इन्होंने ये तो मुझे कमेंट करके बता दिया कि गवर्नमेंट है और सरकारी है। अब चलिए मैं आपको ये बता देता हूँ कि एग्जाम्स को लेकर जो है 9th 11th को जो है वो तय कौन करता है, कौन तय करेगा कि आपकी परीक्षाएं दिस मंथ, यानी कि आपकी परीक्षाएं आपकी मार्च में हो जाएगी शुरू, अप्रैल में डिले करेंगे या फिर आपके एग्जाम जो यूजुअली हमेशा फरवरी मार्च में होते रहे हैं वही एग्जाम्स को शुरू कर दिया जाएगा। अब देखिए जो सबसे पहले हम बात करें, यहाँ पे देखिए कई सारे स्टूडेंट्स हैं, मैं सभी का कमेंट्स इस वीडियो में शामिल करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे सभी स्टूडेंट्स का आप लोग कमेंट यहाँ पे देख सकते हैं। सभी स्टूडेंट्स एक एक से एक, एक ही सवाल यानी एक आंसर चाहते हैं। वो चाहते हैं कि हमें बस एक क्लियर कट बताइए कि आप लोग को हमारा जो एग्जाम्स होगा 9th और 11th का कब होगा। ये है इसका जवाब जो है आपको मैं इस वीडियो में दूंगा। तो चलिए मैं आपको पहले बता देता हूँ कि आपके एग्जाम्स को लेकर जो है ये कौन तय करता है कि आपकी परीक्षाओं को लेकर कि परीक्षाएं किस मीडियम में कराई जाएगी। इस सवाल का जवाब आपको यहाँ पर मिलेगा, यानी कि ये कौन तय करेगा कि आपकी परीक्षाएं कैसी होगी, अब कौन मीडियम मिली जाएगी, कौन से बोर्ड की बात करें। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं सीबीएसई बोर्ड के छात्रों के लिए। सीबीएसई बोर्ड का कौन तय करेगा कि परीक्षाएं किस मीडियम में ली जाएगी, तो इसके लिए जो आपको तय करेंगे आपके एजुकेशन मिनिस्टर जी तय करेंगे कि आपकी परीक्षाएं किस मीडियम में ली जानी चाहिए और आपकी परीक्षाएं कब ली जानी चाहिए। लास्ट ईयर सीबीएसई बोर्ड ने भी 9th और 11th के लिए कई सारे सर्कुलर दिए थे। एजुकेशन मिनिस्टर ने बाकायदा जो है कई सारे इवेंट भी रखे थे 9th और 11th के एग्जाम्स को लेकर, लेकिन इस साल सभी कोई साइलेंट लग रहे हैं एग्जाम्स को लेकर। ये सबसे गलत है और सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क लगाता है 9th और 11th के छात्रों के लिए, क्योंकि 9th और 11th को लेकर अभी तक सीबीएसई बोर्ड को ये बाकी ही क्लियर कर देना चाहिए था एग्जाम्स को लेकर कि आपकी परीक्षाएँ ऑनलाइन हो रही है या ऑफलाइन होगी। और साथ ही साथ अब एक बात और भी आपको समझना चाहिए, जो नाइन्थ इलेवंथ को स्टूडेंट्स को समझना चाहिए या स्टूडेंट जानते हैं इस बात को, आप लोग को ये जानना बेहद ज़रूरी होता है कि नाइन्थ और इलेवंथ का मोस्ट ऑफ जो जो पावर है बोर्ड जो है, यानी कि नाइन्थ और इलेवंथ को लेकर जो भी जो फैसले होते हैं उसको सबसे ज़्यादा जो पावर है वो स्कूल के अंडर में ही दे दिया जाता है। यानी कि बोर्ड जो है सीधा सीधा जो बोल देती है स्कूलों को कि आप ही तय करिए कि एग्जाम्स को कैसे लेना है, कैसे नहीं लेना है और किस तरीके से छात्रों का प्रमोट करेंगे। सबसे ज़्यादा जो पावर है वो स्कूलों को ही दे दिया जाता है, स्कूल ही तय करते हैं, मोस्ट ऑफ द जो स्टूडेंट स्कूल ही तय करते हैं कि एग्जाम्स को कैसे कराना है। लेकिन जो आखिरकार है यानी कि बोर्ड तय करती है, लेकिन साथ साथ स्कूल भी तय करते हैं कि परीक्षाओं को, यानी कि दोनों की सहभागिता होता है, यानी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट जो होते हैं स्कूलों का भी इसमें सहमति होती है और बोर्ड का भी सहमति होती है। ये बोर्ड जो है इसी तरीके से अदर बोर्ड की बात करें, यानी सीबीएसई बोर्ड के अलावा हम बात करें, यूपी बोर्ड की बात करें, बिहार बोर्ड की बात करें और आपके देश भर के तमाम स्टेट बोर्ड की बात करें तो आपका कौन तय करता है, तो आपका भी सेम स्ट्रक्चर है कि आपके बोर्ड तो तय करती है, लेकिन साथ साथ आपके स्टेट गवर्नमेंट भी इसमें आपकी उनकी इन्वॉल्वमेंट होती है, क्योंकि जब तक वो अलाउड नहीं करेंगे ऑफलाइन एग्जाम्स को लेकर, फिजिकली क्लासेस को लेकर, यानी कि ऑफ, ऑफलाइन फिजिकली जो आपके हैं ऑफलाइन एग्जाम का मतलब है स्टूडेंट्स आप सेंटर पे जाएंगे यानी स्कूलों में जाएंगे और एग्जाम्स देंगे, तो ये काफ़ी बड़ा रिस्क फैक्टर है। तो इसमें स्टेट गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट होता है। और अभी की आई रिपोर्ट के अनुसार मैं आपको ये भी बताता हूँ कि सबसे ज़्यादा जो है मोस्ट ऑफ द जो पूरी देश भर के हालात किस तरीके से हैं और उन हालातों को देखते हुए स्कूलों का जो निर्णय है, यानी स्कूलों ने जो सजेशन है उनके एग्जाम्स को कराने का मीडियम जो है वो किस मीडियम में चाहते हैं। सबसे ज़्यादा जो है स्टूडेंट्स यानी कि स्कूल जो चाहते हैं कि वो चाहते हैं कि परीक्षाओं को ऑनलाइन लिया जाना चाहिए। ये बात और स्टूडेंट्स को माइंड में रखना होगा कि परीक्षाओं को ऑनलाइन लेने के सबसे ज़्यादा जो फेवर में है स्कूल है ऑनलाइन को लेकर है। उसके बाद ऑफलाइन को लेकर भी फेवर में है, क्योंकि बहुत सारे जो प्राइवेट स्कूल है उनका कहना है कि ऑनलाइन स्टूडेंट्स यानी कि ऑनलाइन एग्जाम्स में क्या होगा, स्टूडेंट्स चीटिंग का जो सहारा ले सकते हैं, स्टूडेंट्स पूरी तरीके से सीरियसली नहीं है। तो इस तरीके से मैटर है, ये सब अलग बातें हैं, लेकिन जो मोस्ट ऑफ द है वो आपके ऑनलाइन को लेकर हैं और ऑफलाइन को लेकर भी कई सारे हैं। तो ये भी है, यानी ओवरऑल बात करें तो सबसे ज़्यादा चांसेस जो है वो ऑनलाइन को लेकर ही है। आगे रिपोर्ट भी और भी कई सारी आने वाली है, यानी कि अभी रिसेंटली बात करें तो इस पर सीबीएसई बोर्ड भी जल्द ही
डाउटनट बच्चों, अगर आपके किसी भी क्वेश्चंस में डाउट आ जाए या आपसे सोल्व ना हो पाए, बस क्वेश्चंस की फोटो लो, क्वेश्चंस को सही से क्रॉप करो, उसे भेज दो, वीडियो में सॉल्यूशंस आपको मिल जाएगा जस्ट इन फाइव सेकेंड। चाहे वो क्वेश्चंस आपके होमवर्क का हो, फिर चाहे सीबीएसई बोर्ड का हो, UP Bihar Maharashtra Rajasthan या किसी अन्य बोर्ड का हो, या क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक के क्वेश्चन हो, IIT-JEE Mains and Advanced के क्वेश्चन हो, या फिर चाहे आपके सब्जेक्ट्स के क्वेश्चन हो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी, इन सभी क्वेश्चंस का जवाब मिलेगा आपको डाउटनट ऐप पे। साथ ही साथ डाउटनट पे चल रही है क्लास नाइन्थ से ट्वेल्थ तक की हिंदी यानी इंग्लिश मीडियम में Live Classes, यानी आपकी अब हर पढ़ाई होगी डाउटनट ऐप पे। तीन करोड़ से ज्यादा बच्चे अपनी पढ़ाई कर रहे हैं डाउटनट ऐप पे, तो आप भी डाउनलोड करिए डाउटनट।
आपको एक आपको सर्कुलर भी देगी नाइन्थ इलेवंथ को लेकर कि एग्जाम्स का क्या करवाना है, कब से करवाना है। बोर्ड से पहले आपकी परीक्षाएं, आपकी मई से पहले ही परीक्षाएं होगी, इस बात को आपको लेकर हंड्रेड परसेंट गारंटी है। यानी कि बोर्ड की परीक्षाओं के साथ साथ आपकी नाइन्थ इलेवंथ के नहीं होती है, नाइन्थ इलेवंथ की पहले ही परीक्षाएं होगी। तो आप लोग इस बात को माइंड में रखिएगा। लेकिन इसको लेकर सर्कुलर बहुत ही जल्दी आपको आने वाली है।
इस अपडेट पे आगे भी बने हुए हैं ऑनलाइन ऑफलाइन को लेकर, आप लोग नीचे जो है एग्जैक्ट एंड आपको कमेंट करके नीचे बताइएगा। अभी के इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक। जय हिंद।